आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is what is amoeba? Where is it found? Write one similarity and one difference between amoeba and human beings. अगर हम बात करें Amoeba की तो ये आपके microscopic microscopic unicellular unicellular protozoans होते हैं, प्रोटोजोन्स होते हैं। So amoeba are microscopic unicellular and protozoans होते हैं जिनके अंदर एक पर्टिकुलर एबिलिटी होती है to change their to change their shape. अब जैसे यूनिसेलुलर होते हैं इसका मतलब कि इनके अंदर सिर्फ एक ही सेल प्रेजेंट होती है। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेयर इज it found, अगर हम बात करें कि ये हमें कहाँ मिलते हैं तो ये हमें देखने को मिलते हैं वाटर बॉडीज के अंदर। वाटर बॉडीज के अंदर जो बॉटम होता है वहां देखने को मिलते हैं। और ये वाटर बॉडीज की अगर हम बात करें तो जैसे आपके पॉन्ड्स होते हैं, लेक्स होते हैं, इनके अंदर ये देखने को मिलते हैं। अब हमारे नेक्स्ट पार्ट की बात करें कि हमें एक सिमिलैरिटी लिखनी है, similarity amoeba and human beings के बीच में, तो ये सिमिलैरिटी आपकी होती है कि दोनों के दोनों ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं, हेटेरोट्रोप्स होते हैं। हेटेरोट्रोप्स का मतलब होता है कि ये दोनों के दोनों ऑर्गेनिज्म किसी अनदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए। फिर अगर हम बात करें इनके बीच की डिसिमिलैरिटी को, तो डिसिमिलैरिटी की बात तो करें तो जैसे कि आपका जो Amoeba होता है, Amoeba जो होता है वो आपका एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, मीन्स इसके अंदर सिर्फ एक पर्टिकुलर सेल प्रेजेंट होती है। वहीं अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस क्या है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, इसके अंदर बहुत सारी और बहुत टाइप्स की सेल्स प्रेजेंट होती है। So this is the dissimilarity between amoeba and human. So this is the answer of your question with this. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।